कोई सरपंच ना उन्हें लिया दो बेचारा दिखा जाएगा भी माना फीलिंग भी आ जाएगी भाई मारना भी कोई देखना आ रहा।
दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। जनता से जुड़े हुए खासकर नेता और यानी कि जिन्हें जनप्रतिनिधि कहा जाता है, जनप्रतिनिधियों से उनकी भाषा शैली, उनके बात करने का तरीका, उनका उद्बोधन, इस पर बड़ी निगाह रहती है लोगों की। लोग देखते हैं और खासकर अगर मैं कह दूं कि जनप्रतिनिधि, चुने हुए नेता, विधायक, सांसद, ये एक रोल मॉडल भी हुआ करते हैं उन लोगों के लिए जो राजनीति के अंदर पदार्पण करने वाले लोग हों। जब ये अपनी बात कहते हैं या किसी को इंगित करते हैं, किसी को इशारा करते हैं, किसी का संबोधन देते हैं, तो फिर लोग ये भी देखते हैं कि उनका और जिसके लिए वो संबोधन दे रहे हैं, जिसके लिए बात कर रहे हैं, इनका हाव भाव, इनका नज़रिया, इनका कहने का तरीका क्या है। और जो बात निकलती है दोस्तों मुंह से, जबान से जो बात निकलती है वो दूर तक जाया करती है। बहुत पुरानी कहावत रही है कि जुबान से कही गई बात, यानी कि जुबान से कही गई बात और कमान से चला हुआ तीर, वो वापस नहीं आया करता। उस पर पश्चाताप तो किया जा सकता है, लेकिन जो आपने बात कही वो बहुत मायने रखती है। और उसके बाद एक बात और देखी जाती है कि आपने जो बात कही वो किस संदर्भ में कही, उसके कहने के मायने क्या थे। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात आ जाती है कि वो कही किस अंदाज में गई, उस बात को कहा किस अंदाज से गया, और जिस अंदाज से कहा गया फिर उसका लोग निष्कर्ष निकालते हैं। आपसे जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि हरियाणा का पूंडरी विधानसभा क्षेत्र है, कैथल जिले की विधानसभा है पूंडरी, और पूंडरी के विधायक हैं, भारतीय जनता पार्टी के विधायक हैं satpal jamba. पूंडरी एक ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जहां पहली बार भारतीय जनता पार्टी का कोई नेता चुनाव जीता, और पूंडरी एक ऐसा विधानसभा क्षेत्र है जहां ज्यादातर इंडिपेंडेंट कैंडिडेट चुनाव जीता करते हैं। satpal jamba वहां से चुनाव जीते और उन्होंने रणधीर गोलन को लगभग 2000 से ज्यादा वोटों से चुनाव हराया। satpal jamba चुनाव जीते। चुनाव जीतने के बाद वो अब जनता के बीच में है आजकल। आज एक गांव में गए हुए थे और गांव में जा करके उन्होंने पूछा कि गांव के सरपंच, तो सरपंच जन प्रतिनिधि वहां पर मौजूद थे, तो सरपंच प्रतिनिधि वहां पर मौजूद थे। सरपंच प्रतिनिधि उन्हें कहा जाता है अगर किसी गांव में महिला सरपंच है तो फिर उनके पति, उनके देवर, उनके जेठ, उनके ससुर, उनके बेटे, उनके भतीजे, उनके भाई, ये सब सरपंच प्रतिनिधि के कहावत की श्रेणी में आ जाते हैं। तो जिस गांव में गए थे विधायक महोदय, वहां की सरपंच महिला होंगी, सरपंच प्रतिनिधि वहां मौजूद थे। तो वहां जा करके विधायक जी ने पूछा कि सरपंच कहाँ है? लोगों ने बताया कि सरपंच प्रतिनिधि यहाँ पर मौजूद है, सरपंचनी साहिबा तो नहीं आई। तो विधायक जी ने कहा कि आखिर सरपंचनी साहिबा क्यों नहीं है, और इससे बढ़कर आगे कहा कि हम भी तो फीलिंग लें। कहने का अंदाज होता है बस दोस्तों सिर्फ। विधायक महोदय ने कहा कि हम फीलिंग लें, भैया काहे की फीलिंग लेना चाहते हैं आप? तो विधायक महोदय कह रहे थे कि हम भी तो फीलिंग लें, लोगों को पता चले, जनता को पता चले कि विधायक आए हैं। अब अगर इस प्रकार की बातें आती हैं तो फिर जनता के बीच संदेश जाता है कि क्या जनता के चुने हुए प्रतिनिधि खुद को जनता से बड़ा मानते हैं। ये ठीक है कि सरपंच वहां पर मौजूद हो, अगर सरपंच वहां ना भी हो तो भी क्या हुआ, क्योंकि विधायक को सरपंच से काम नहीं है। अगर विधायक ने कोई घोषणा करनी है तो उस घोषणा को वो जनता के लिए कर रहे हैं, सरपंच के लिए तो कर नहीं रहे। लेकिन विधायक महोदय क्योंकि नए नए विधायक चुने गए हैं तो वो फीलिंग लेना चाह रहे थे। कौन सी फीलिंग लेना चाह रहे थे बता तो खुद सकते हैं वो। आखिर उनके अंदर ऐसी एकदम से कौन सी चीज़ आ गई थी जिसकी उनको फीलिंग चाहिए? व्यक्तित्व तो वही है, मात्र एक फर्क आ गया कि वो जनता की वोट से चुन करके विधायक बन गए। उन्हीं जनता की वोट से चुनकर विधायक बने जिनके बीच वो फीलिंग लेना चाह रहे थे। विधायक जी की ये बात सोशल मीडिया पर viral हुई
कोई सरपंच ना उन्हें लिया दे बेचारा दिखा जाएगा भी माना फीलिंग भी आ जाएगी भाई मारना भी कोई देखना आ रहा, मारे कोई सुनना आ रहा।
और मैंने आपको कई बार कहा है कि आज का जो युग है ये सोशल मीडिया का युग है। आप जो बात कहते हैं वो दूर तक जाती है। एक समय वो था कि जब माउथ पब्लिसिटी हुआ करती थी, बात एक जगह से दूसरी जगह पहुंचने में कई बार देर भी लगती थी, लेकिन सोशल मीडिया के युग में तो आपने यहाँ कहा और बात वहाँ पहुंची। आपने यहाँ बात की तो हो सकता है वो सात समंदर पार तक उसका असर हो। तो विधायक महोदय ने कहा कि सरपंच साहिबा हो तो क्योंकि उनको भी फीलिंग आनी चाहिए कि भाई वो विधायक हैं। हालांकि बाद में विधायक जी ने अपनी बात को वापस लिया देर शाम, क्योंकि निंदा हो रही थी, लोग उनके बारे में तरह तरह की बात कर रहे थे। विधायक की जो कार्यशैली थी, जो उनका बात करने का तरीका, लहजा था, उसको लोग उसको कहीं ना कहीं गलत माना जा रहा था और बात गलत भी है, बात गलत भी है। देर शाम होते होते विधायक जी ने कहा कि उनको अपने कहे हुए शब्द पे खेद है और साथ साथ एक बात और कह दी दोस्तों, एक बात दूसरी ये कह दी कि मेरा कहने का मकसद ये नहीं था, सरपंच साहिबा तो मेरी बहन जैसी हैं।
कल गांव फड़ में जो साहब सिंह है, जो उनकी वाइफ है ट्विंकल, वो नहीं थी। तो मैंने सरपंच साहब को बोला कि सरपंच साहब हमारे जो सरपंच हैं वो क्यों नहीं आए? तो कहते हैं जी मैं आता हूँ। मैं बोला भी अगर सरपंच आता है तो हमें भी आता है कि भी हाँ भी एक फीलिंग आती है कि सरपंच भी आया हुआ है। मेरी ऐसी बात उनको डबल माइंड लगी, डबल मीनिंग उन्होंने ली है। अगर ऐसा करने से ट्विंकल बहन को कोई भी हर्ट हुआ है, उनको ठेस ठेस पहुंची है, मुझे शर्म माफी मांगने में कोई शर्म नहीं आती, मैं उस बहन से माफी मांगता हूँ।
तो विधायक जी ये भी बता देते कि आपका कहने का मकसद क्या था।
दोस्तों, एक दौर था जब राजनेता कोई बात कहा करते थे, खबर नवीस अखबार के अंदर लिखने वाले कलम और पेन से लोग हुआ करते थे और नेताजी कहते कुछ थे और बाद में उससे मुकर जाते थे। बाद में कहते थे कि मैंने ऐसा नहीं कहा था, मेरी बात को तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। मीडिया के लोगों को या जो खबर नवीस उनको धमकाया करते थे। आज का युग सोशल मीडिया का युग है, आज का युग कैमरा का युग है और एक्शन कहते ही कैमरा चालू हो जाता है। यानी कि हाथ से मोबाइल निकाला, उसका फ्लैश ऑन करने की भी इतनी ज़रूरत नहीं पड़ती है। अगर दिन का टाइम है, कैमरा चलाया और कैमरा चलना शुरू हो गया और फिर आप जो बोल रहे हैं उसको कुछ तोड़ना मरोड़ना नहीं पड़ेगा, जो आपने बोला वही सामने आएगा। विधायक जी ने कहा कि मेरा कहने का मतलब ये नहीं था और वो तो मेरी बहन जैसी हैं। अब दोस्तों, बड़ी बात ये आ जाती है कि आखिर बात करते हुए, बोलते हुए आदमी का अपना विवेक कहाँ जाता है जब वो किसी के बारे में कोई बात कह रहा है, और ख़ासकर जब वो जनप्रतिनिधि बन जाए तो फिर मैंने जो कहा कि वो रोल मॉडल बन जाते हैं अपने क्षेत्र के खासकर, और उस क्षेत्र के अंदर जो लोग राजनीति करना चाहते हैं, जो सामाजिक जीवन में आना चाहते हैं, उनके लिए वे चुने हुए जनप्रतिनिधि उनके रोल मॉडल हुआ करते हैं। कहा जाता है कि अमुक नेताजी ने ये काम किया, ये बात कही और उसको फिर नज़ीर बनाया जाता है, लोग उसके पद चिन्हों तक भी चलते हैं। लेकिन अगर ये मिसाल कायम करेंगे हमारे आज के राजनेता, हमारे आज के जनप्रतिनिधि, कि किसी महिला सरपंच की एक गैर हाजिरी को वो ये समझें कि उनको तो फीलिंग ही नहीं आ रही, ऐसा सत्ता का कौन सी खुमारी होती है, ऐसा सत्ता का कौन सा नशा होता है दोस्तों। खासकर अगर मैं आपसे कहूं तो भारतीय जनता पार्टी के अंदर पॉलिटिक्स विद डिफरेंस कहा जाता है, राजनीति अलग तरीके की। और इसके साथ साथ अगर मैं बात करूं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की, भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेताओं की, हरियाणा के मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की या हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री मनोहर लाल की, हरियाणा की तो वो सरजमीन है और ख़ासकर जिस विधानसभा क्षेत्र से विधायक जी आते हैं उससे लगभग कोई सौ सवा सौ किलोमीटर दूर होगा, जहां पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ बेटी बढ़ाओ ये तमाम नारों का शुभारंभ शुभारंभ किया था, जहां से बेटी बचाओ और बेटी पढ़ाओ के नारे का विहंगम हुआ था, पदार्पण हुआ था, उदय हुआ था। अगर इस प्रकार के जनप्रति से जनप्रतिनिधि इस प्रकार की बातें करेंगे तो उसका जनता के बीच संदेश क्या जाएगा। वैसे मैं आपको बताता चलूं कि कोई पहली नई बात नहीं है। जनप्रतिनिधियों की या सत्ता के अंदर आने के बाद में, सत्ता मिलने के बाद में, सत्ता के नशे में मदहोश हो जाने की वाली बात जो होती है, ये कई नेताओं के बीच आपको देखने को मिल सकती है। और सबसे प्रमुख सवाल मेरा आपके साथ यही है आज कि क्या सत्ता मिलने के बाद जनप्रतिनिधि या नेता जो बन जाते, नेता जो होते हैं वो जब जनप्रतिनिधि हो जाते हैं और जब वो सत्ता में आ जाते हैं तो क्या वो बौरा जाते हैं? बौराने का मतलब नशा आ जाना।
क्या बात करते हुए अपनी बात कौन सी की जा रही है उस किसी भी व्यक्ति को, खासकर जो जन, जनता से सीधे जुड़ा हुआ हो, क्या उसको अपने विवेक का ध्यान नहीं रखना चाहिए? विवेक से बात नहीं करनी चाहिए? और सबसे प्रमुख बात, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है दोस्तों कि राजनेताओं के बीच में आखिर इस प्रकार की उद्दंडता आती कहाँ से है? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो जरूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।